हमें यहाँ फ़ंक्शन f, g और h के बारे में कुछ रोचक जानकारी दी गई है। यहाँ x की कुछ वैल्यूज़ के लिए f of x और f prime x की वैल्यूज़ दी गई हैं। फिर यहाँ g of x को एब्सोल्यूट वैल्यू एक्सप्रेशन की टर्म्स में डिफाइन किया गया है और h of x को यहाँ f of x और g of x की टर्म में डिफाइन किया गया है। हम ये जानना चाहते हैं कि d by dx of h of x x equal to nine पर क्या होगा। इसको हल करने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को रोककर एक बार इसे खुद से करने की कोशिश करें। चलिए इसे करते हैं। पहले मैं आपको इसे लिखने का एक दूसरा तरीका बताना चाहूँगा। D by dx of h of x at x equal to nine को हम इस तरह भी लिख सकते हैं। H prime, यहाँ प्राइम ये बताता है कि हम डेरिवेटिव ले रहे हैं, तो ये h prime नौ है। मैं इसे दूसरे रंग से लिखता हूँ। ये x इक्वल टू नाइन है, इसलिए हमने यहाँ नौ लिया है। चलिए देखते हैं कि ये क्या होगा। पहले इस एक्सप्रेशन के दोनों पक्षों का डेरिवेटिव लेते हैं ताकि हम x के रेस्पेक्ट में h का डेरिवेटिव निकाल सकें। मैं इसे व्हाइट कलर से ही लिखता हूँ। यहाँ d by dx of h of x equal to इस पूरे का d by dx होगा। तो मैं इसे यहाँ दोबारा लिखता हूँ। Three times f of x plus two times g of x. हम जानते हैं कि दो टर्म्स के सम का डेरिवेटिव प्रत्येक टर्म के डेरिवेटिव के सम के बराबर होता है। तो ये इक्वल होगा d by dx of three times f of x plus d by dx of two times g of x. अब स्केलर मतलब एक कांस्टेंट टाइम्स एक फ़ंक्शन के प्रोडक्ट के डेरिवेटिव को हम स्केलर टाइम्स उस फ़ंक्शन के डेरिवेटिव के बराबर लिख सकते हैं। तो इसका क्या मतलब होगा? इसका मतलब यह है कि ये बराबर होगा three times d by dx of f of x plus ये वाला पार्ट दो times d by dx of g of x. तो d by dx of h of x three times d by dx of f of x plus two times d by dx of g of x के बराबर होगा। अगर हम इसे इस तरह लिखना चाहते हैं तो हम इसे इस प्रकार h prime x बराबर three times f prime x, मतलब ये वाले भाग को हम f prime x लिख सकते हैं। ध्यान से देखिए, ये वाले भाग को हम f prime x लिख रहे हैं, इसलिए ये three times f prime x plus two times g prime x होगा। जब आप इन प्रॉपर्टीज़ को अच्छे से प्रयोग करना सीख जाएँगे कि दो फ़ंक्शंस के सम का डेरिवेटिव प्रत्येक फ़ंक्शन के डेरिवेटिव के सम के बराबर होता है, और स्केलर टाइम्स किसी फ़ंक्शन का डेरिवेटिव स्केलर टाइम्स उस फ़ंक्शन के डेरिवेटिव के बराबर होता है। तो जब आप ये सब सीख जाएँगे, तब आप आसानी से यहाँ से सीधा यहाँ पहुँच जाएँगे। अब आप पूछेंगे, इससे हमें क्या फ़ायदा हुआ? इससे हम आसानी से h prime x की value x equals to nine पर निकाल सकते हैं। तो h prime nine three times f prime nine plus two times g prime nine के बराबर होगा। यहाँ f prime nine क्या होगा? मतलब फ़ंक्शन f का डेरिवेटिव क्या होगा जब x बराबर नाइन है? हमें यहाँ दिया गया है कि x equal to nine पर f of nine एक है और f prime nine three है। तो इस पार्ट को इवेल्युएट करने पर हमें तीन मिलेगा। अब g prime nine क्या होगा? इसे निकालने के लिए चलिए इस फ़ंक्शन पर ध्यान देते हैं। हम इसे कई तरीके से कर सकते हैं, लेकिन इसे दिलचस्प बनाने के लिए चलिए हम इसका ग्राफ बनाते हैं। मान लीजिए कि ये हमारी y axis है और ये हमारी x axis है। अब क्या आप बता सकते हैं कि इस तरह के एब्सोल्यूट वैल्यू फ़ंक्शन का मान कब मिनिमम होता है? हम जानते हैं कि किसी भी संख्या की एब्सोल्यूट वैल्यू हमेशा नॉन नेगेटिव होती है, इसलिए ये मिनिमम तब होगी जब ये इक्वल टू ज़ीरो होगा। लेकिन ये ज़ीरो के बराबर कब होगा? जब x इक्वल टू वन होगा, तब ये इक्वल टू ज़ीरो होगा। तो x इक्वल टू वन पर हमें मिनिमम पॉइंट मिलेगा। X इक्वल टू वन पर यह टर्म ज़ीरो हो जाएगी और ज़ीरो की एब्सोल्यूट वैल्यू ज़ीरो ही होगी। तो g of one one होगा। इस तरह हमें यह बिंदु मिलता है। अब इसके बाद क्या होगा? मतलब तब क्या होगा जब x ग्रेटर देन वन है? चलिए मैं इसे लिखता हूँ। G of x is equal to, generally जब भी हमारे पास इस तरह का कोई आसान एब्सोल्यूट वैल्यू फ़ंक्शन होता है तो हम इसे दो फ़ंक्शंस में ब्रेक कर सकते हैं, या हम इस फ़ंक्शन को डिफरेंट इंटरवल्स पर देख सकते हैं। उदाहरण के लिए जब एब्सोल्यूट वैल्यू नॉन नेगेटिव है और जब एब्सोल्यूट वैल्यू नेगेटिव है। X की एब्सोल्यूट वैल्यू नॉन नेगेटिव तब होगी जब x ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो है, और अगर हम नॉन नेगेटिव नंबर की एब्सोल्यूट वैल्यू लेते हैं तो वो उसी नंबर के बराबर होती है। मतलब ज़ीरो की एब्सोल्यूट वैल्यू ज़ीरो ही होती है। एक की एब्सोल्यूट वैल्यू एक ही होती है और सौ की एब्सोल्यूट वैल्यू सौ ही होती है। इसलिए x ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो के लिए हम एब्सोल्यूट वैल्यू को इग्नोर कर सकते हैं। माफ़ कीजिए, यहाँ x ग्रेटर देन और इक्वल टू वन होना चाहिए। तो x ग्रेटर देन और इक्वल टू वन पर इस चीज़ की वैल्यू नॉन नेगेटिव होगी, इसलिए हम इसे केवल x माइनस एक पर इवेल्युएट करेंगे। तो ये x माइनस एक प्लस एक होगा, जिसे हम केवल x भी लिख सकते हैं, क्योंकि नेगेटिव वन प्लस वन आपस में कैंसिल हो जाएँगे। और ये टर्म नेगेटिव कब होगी? जब x लेस देन वन होगा।
तब इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू इस नंबर के ऑपोजिट होगी। नेगेटिव नंबर की एब्सोल्यूट वैल्यू उस नंबर के ऑपोजिट होती है। उदाहरण के लिए नेगेटिव आठ की एब्सोल्यूट वैल्यू पॉजिटिव आठ होगी तो negative of x minus one one minus x होगा, फिर ये प्लस एक, या फिर हम इसे दो माइनस एक्स भी लिख सकते हैं। अब x greater than और इक्वल टू वन के लिए हम इस एक्सप्रेशन को देखेंगे। इसका स्लोप क्या होगा? इसका स्लोप एक होगा। तो हमें यहाँ एक लाइन मिलेगी जो x से ग्रेटर देन और इक्वल टू वन वाली सभी वैल्यूज़ को दर्शाती है। याद रखिए, हम यहाँ स्लोप लेंगे जब हम फ़ंक्शन g के डेरिवेटिव को लेते हैं। ये स्लोप बराबर एक होगा। और x less than one के लिए अगर हम यहाँ ध्यान दें तो यहाँ हमारा स्लोप नेगेटिव एक होगा, जो कुछ इस तरह दिखेगा। लेकिन हमारे क्वेश्चन के अनुसार अगर हम g prime nine को आलेखित करना चाहें तो नाइन लगभग यहाँ पर होगा। यहाँ g prime nine क्या होगा? मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि ये g of x का ग्राफ है, या हम इसे y equal to g of x भी कह सकते हैं। यहाँ g prime nine क्या होगा? X equal to nine पर ये स्लोप होगा और यहाँ स्लोप इक्वल टू वन होगा, इसलिए g prime nine भी एक होगा। इसको इवेल्युएट करने पर हमें क्या मिलेगा? ये थ्री टाइम्स थ्री मतलब ये वाला भाग नौ होगा, प्लस टू टाइम्स वन मतलब दो, जो कि ग्यारह के बराबर होगा। तो x equal to नौ पर स्लोप ग्यारह है।